दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल बे एक और वीडियो के साथ दोस्तो वास्तू सास्त्र के अनुसार घर में मौजूद हर वस्तू में सकरात्मक और नकरात्मक दोनों परकार की उर्जा होती है अगर इने साथ इस्तान अत्वा साथ दिशा में ना रखा जाए तो नकरात्मक उर्जा फैलती है और अगर आप इने साथ इस्तान और साथ दिशा में रखते हैं तो यह सकरात्मक उर्जा से घर को भर देती है जो परिवार की मानसिक स्वास्त के लिए अच्छा होता है करती रहती है अगर हमारे जीवन में सबसे जादा किसी का प्रभाव पड़ता है तो वो है समय हर किसी का समय एक जैसा नहीं होता अच्छे और बुरे समय सभी के जीवन में आते ही रहते हैं इस समय चकर का चलन कायम ही रहता है समय किसी के लिए नहीं रुकता किन्तु अगर हम आप से कहें कि आप अपने समय को अच्छा बनाने के लिए कुछ उपाई कर सकते हैं जी हाँ, आज हम घरों में लगी गड़ी जिसको हम रोज निहारते हैं पर कभी ये नहीं सोचा कि ये गड़ी हमारा समय बदलने में और अच्छा समय लाने में मदद कर सकती है दोस्तों हम कई बार जीवन की छोटी छोटी चीजों को नजर अंदाज कर देते हैं पर वही चीज हमारे भाग्य पर अच्छा और बुरा परभाव डालती है आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे गड़ी की सही दिशा आपकी जीवन को भी सही राष्टा दिखाने में मदद कर सकती है इसके अलावा कलेंडर को किस जगा लगाना चाहिए और किस जगा पर नहीं यह भी आज हम आपको बताएंगे अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए ताकि आप ऐसी अधियात्मिक और महत्पूर जानकारी वाले वीडियो देख सकें सबसे पहली बात घड़ी के परकार वास्तू सास्तर में घड़ी अगर गोल और अंडा कार की हो तो सबसे उत्तम माना जाता है पर आजकल देखा जा रहा है कि बजार में कई सारे परकार की घड़िया मौझूद है जिसमें घर के सदस्य या बगवान की फोटो भी लगाए जाते हैं लेकिन दोस्तों घड़ी के अंदर तस्वीर लगाना बिल्कुल भी सही नहीं है इससे आपके घर के सदस्य के जीवन पर समय का परवाव देखने को मिल सकता है और भगवान की तस्वीर घड़ी में बिल्कुल भी ना लगाए क्योंकि भगवान की तस्वीर को रोज दीव अगरबती और पूजन की अवशकता होती है और गड़ी तो कई मैनों तक धूल में पड़ी रहती है इससे भगवान का अपमान होता है और शुब नहीं माना जाता हो सके तो गड़ी का अकार गोल और अंडाकार ही पसंद करें गड़ी का गोल अत्वा अंडाकार हमारी पित्वी के अकार को दर्शाता है चोकोर गड़ी में नुकीले कोने होते हैं और वास्तू के अनुसार नुकीली चीज नकारतमक उर्जा का संचार करती है दूसरी बात गड़ी को स्वच और नया रखें दोस्तों जैसे कि हम सभी चाहते हैं कि हमारे जीवन में सब अच्छा और बहतर होता रहे तो उसके लिए हम खुद को बहतर रखते हैं नई कपड़े और नई आबूशन पहनते हैं उसी परकार अपने घर की गड़ी को स्वची रखना चाहिए समय समय पर गड़ी पर चड़ी धूल और जालो को साफ करते रहे इससे आपका भाग भी धूंदला नहीं पड़ेगा और कई घरों में आदत होती है कि पुरानी घड़ी को बनवा कर चलाते रहते हैं एक जगा नई घड़ी आई तो पुरानी किसी और जगा लगा देते हैं किरप्या ऐसा ना करें घर में पुरानी टूटी हुई घड़ी और धूल चड़ी हुई गड़ी या फिर बंद घड़ी तो बिलकुल भी ना रखें इससे घर में नकात्मकता और दरिदता का वास होने लगता है बंद पड़ी घड़ी को घर में रखने से व्यक्ति के जीवन में नए अफसर नहीं आते और वो अपने कार में सफलता प्राप्त नहीं कर पाता तीसरी बात घड़ी की सही दिशा घड़ी को कभी भी दक्षिन दिशा में होना नहीं चाहिए दक्षिन दिशा यमलोक की दिशा होती है काल का अंतिम चक्र इहींश शुरू होता है इसलिए वास्तू सास्तर में इस दिशा को घड़ी के लिए अशुम माना गया है घर में घड़ी को उत्तर पूर पश्चिम दिशा में लगा सकते हैं किन्तु या ध्यान रहे कि घड़ी को कभी भी मुख्य द्वार कमरे के दरवाजे या आने जाने के लिए उपयोग में किये जाने वाले दरवाजे की उपर कभी ना लगाएं इससे समय का परवाव आपके आने जाने की गती और दिन चरिया पर पढ़ सकता है घड़ी को हमेशा दिवार पर लगाएं जिससे आप समय को अपने सामने देख सकें चौती बात घड़ी के साथ कलेंडर का भी ध्यान रखें घड़ी समय का परतीक है तो कलेंडर उससे जुड़े समय की तारिखों का लेखा जोका बताता है कलेंडर को पूर्वी और उत्री दिशा में कभी नहीं लगाना चाहिए इसते वासु दोस उत्पन होता है और केपा अपने घड़ों में नए कलेंडर के साथ पुराना कलेंडर कभी न लगाएं कलेंडर और घड़ी दोनों ही आने वाले समय की सूचक हैं जो हमें आगे बढ़ाने की पेड़ना देते हैं उन्हें समय के अनुसार ही लगाना चाहिए गड़ी को कभी पीछे समय के साथ ना रखें आप 5-10 मिनट आगे जरूर रख सकते हैं इससे आपको कभी भी समय का काल चक्र और दुष्परिनाम प्राप्त नहीं होगा यह एक छोटा सा उपाई हम आपको और बताना चाहेंगे रुकी हुई घड़ी और पुराना कलेंडर आपके भाग को भी रुकाफटों से भर देता है इसलिए वक्त के साथ आगे बढ़ते रहने के लिए घड़ी और कलेंडर को बदलते रहें और कलेंडर को कभी भी अपने सोने वाले कमरे में ना लगाएं ना ही मुखे द्वार पर लगाएं यह शुमाना नहीं जाता पुरानी घड़ी को किसी को दान में देना शुमाना जाता है इससे आपके जीवन से बुरा समय निकल जाता है तो दोस्तो यह थी हमारी आज की वीडियो और दोस्तों अगर आपके घर में भी कोई खराब तूटी हुई या फिर रुकी हुई घड़ी है तो उसे जल्दी से जल्दी चेंज करें और समय को और अपने भाग को भी चलते रहने दे अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएं धन्यवाद